नमस्कार मेरा नाम जैश कुमार शर्मा है और मैं आनन इंजरिंग कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर के पत पर कारे रहा हूँ आज की चर्चा का विशा है HTML Form Tech जिसमें आप सीखेंगे कि HTML Form Tech क्या होता है HTML Form Tech को इस्तमाल करने के लिए कौन-कौन से control हम यूज़ करते हैं और इसके अलावा अगर हम HTML में control यूज़ कर रहे हैं तो उनको हम किस तरह से program करते हैं इससे पहले वाली शर्चा में आपने HTML की मदद से webpage कैसे बनाते हैं यह देखा था जिसमें कुछ basic HTML Text की बात की गई थी जैसे की break, bold, font इन HTML Text की मदद से आप एक अच्छा webpage बना सकते हैं लेकिन एक effective webpage बनाने के लिए पूरी website बनाने के लिए सिर्फ यह text काफी नहीं है उसके लिए हमें form tag की जरूत पड़ती है और form tag के साथ हमें additional controls की जरूत पड़ती है जो आज की चर्चा में हम लोग discuss करेंगे तो सबसे पहले हम लोग आते हैं HTML forms के उपर आप सभी ने देखा होगा कि जब हम लोग कोई website विजिट करते हैं या website को देखते हैं तो वहाँ पर एक registration का या login का option होता है registration और login में जब हम लोग जाते हैं तो वहाँ पर एक screen हमारे सामने खुल के आता है जिसमें हमें अपनी detail डालनी होती हैं जैसे कि नाम, date of birth, age, address, mobile number, phone number तो ये सारी details हम जिस page के अंदर डालते हैं या जिस section के अंदर हम डालते हैं तो उस section को हम लोग कहते हैं form किसी भी website में अगर आपको registration के लिए provision देना है या login के लिए अगर आपको option देना है या अगर आपको user से कोई data मांगना है तो उस data को मांगने के लिए आपको form एक बनाना ही पड़ेगा तो form बनाने के लिए हम लोग इस्तिमाल करेंगे html form tag web page के अंदर form को incorporate करने के लिए हम लोग form tag का इस्तिमाल करते हैं जैसा कि इस web चितर में आपको दिखाई दे रहा है form element हमारे पास html में होता है जिसकी मदद से हम एक form web page के अंदर डाल सकते हैं form tag को इस्तिमाल करने के लिए हमारे पास दो attribute होते हैं पहला attribute होता है method और दूसरा attribute होता है action हमे यह बताता है जो data हमने user से लिया है, उसको हमें किस तरह से भेजना है को method में हमारे पास फिर दो option आते है, पहलाおおक्शन होता है get और दूसराıs प्षन होता है तो गैट का मतलब होता है कि जो भी डेटा आपने यूजर से लिया है जब आप उसको सर्वर पर पोस्ट करेंगे तो वो सारा डेटा आपके और प्ने पर उसक्राइब देगा कि घ्रण पर आपको यूरीं करेंगे डीडिर देगा कि वो डेटा क्या है लेकिन जब हम पोस्टमेशं कर अंदर लिए skilled और अम पीजुच मेंके इस 오ल के साथदा कि हमारा user से लिया हुए data किसी को दिखाई दे तो हम post method इस्तिमाल करते हैं नहीं तो हम get method से भी काम चला सकते हैं तो form tag के अंदर पहला attribute हुआ method जिसमें हमने देखा कि get और post हम इस्तिमाल कर सकते हैं दूसरा हमारे पास जो attribute है वो है action action attribute हमें यह बताता है कि जो data हमने लिया है और जो data हमने भेजा है यह हमें कहां भेजना है माल लीजिए कि मेरे पास एक registration form है जिस registration form के अंदर मैं user से उसका नाम mobile number और email माग रहा हूँ और जब मैं submit button को click करता हूँ तो post method की मदद से मैं उस data को server पर भेज रहा हूँ लेकिन वो data server पर कहां जाएगा तो यह मुझे बताना पड़ेगा action attribute के अंदर कि यह किस page पर जाएगा या इस information को मुझे email करना है तो यह जानकारी हम लोग action attribute के माध्यम से देते हैं जैसा कि हम लोगों ने बात की थी शुरुआत में कि form tag के साथ हमारे पास कई controls होते हैं अब यह controls क्या होते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया कि registration form के अंदर मैं तीन जानकारी user से ले रहा हूँ पहली जानकारी है उसका नाम दूसरी जानकारी है mobile number और तीसरी जानकारी है उसका email तो अब यह जानकारी user कहाँ enter करेगा कहाँ डालेगा इस जानकारी को webpage के अंदर तो सिर्फ form tag ही पूरा form नहीं बनाएगा उसके साथ हमें कुछ controls की जगोत पड़ती है जो user को help करते हैं जानकारी डालने के लिए तो हमारे पास जो controls होते हैं कौन-कौन से controls है पहला control है text field उसके बाद आता है check boxes उसके बाद है radio buttons फिर आता है select उसके बाद आता है file select boxes hidden fields और buttons इन सारे controls की मदद से हम लोग एक effective form design कर सकते हैं किसी भी web page के लिए यानि कि अगर हमें registration form बनाना है तो हमें क्या-क्या चाहिए हमें चाहिए एक form tag और form tag के साथ हमें चाहिए जो ज़रूरी controls हमें जानकारी के साब से चाहिए होगे वो सारे controls हमें form tag के साथ चाहिए एक-एक करके इन सारे controls को हम discuss करते हैं क्या करते हैं और किस तरह से इसके लिए हम प्रोग्राम लिखते हैं तो पहला control है text input control जिसको हम लोगा ने कहा था text field तो text field के अंदर जैसे कि आप इस slide में देखेंगे इस section में ने highlight किया हुआ है HTML के साथ हमने सबसे पहले लिखा form tag क्योंकि कि मैंने आपको बताया control जब भी कोई HTML control आप लिखेंगे तो वह हमेशा form tag के अंदर लिखा जाएगा इस बात को ध्यान में रखिए कि form tag के अंदर ही सारे controls लिखे जाते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना है हमें सबसे पहले form tag लिखना है तो इस चित्र के अंदर अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले हमने लिखा हुआ है form action equal to slash action page.php इसका मतलब क्या हुआ मैं web page को बता रहा हूँ कि मैं form design करना चाहता हूँ यह web जो जानकारी आएगी जो जानकारी आएगी वो जानकारी कहां पर जाएगी action page.php पर जाएगी जो मैं action के माध्यम से बता रहा हूँ यहां पर मैंने method का इस्तमाल नहीं किया हुआ है अगर आप method को नहीं लिखेंगे तो जो default method html लेता है वो get method है यानि कि आपकी सारी जनकारी url के साथ embed होके जाएगी तो अगर इस form tag को हम लोग पूरा देखेंगे तो form action equal to action page जहां मेरा data जाएगा और method यहां पर होगा get अब इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो मैंने यहां पर लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि मैं एक text box चाहता हूँ जहां पर user अपना नाम या अपना first नाम एंटर कराना चाहता हूँ तो मुझे उसके लिए एक space देना पड़े था वो space इस control के माध्यम से provide होता है तो उसके लिए मैं लिखना पड़ेगा input input means हम एक input लेने के लिए एक box provide कर रहे है उसका type क्या है text text means कि जो user type करेगा वो उसको वहाँ दिखाई देगा तो अगर मैं अपना नाम type कर रहा हूँ तो वो नाम आपको typing के बाद वहाँ पर as it is दिखाई देगा इसके बाद एक attribute आता है name name equal to first name जब इस जयनकारी को हम server पर भेजेंगे तो इस जयनकारी को भेजने के लिए मुझे इस data को retrieve भी करना पड़ेगा तो retrieve कैसे करेंगे उसके लिए हमें एक unique identifier चाहिए एक नाम चाहिए तो वो नाम मैंने यहाँ पर दिया हुआ है first name यानि जो जो भी value इसके अंदर user type करेगा वो value को मैं first name से जानता हूँ तो first name के माध्यम से वो सारी जानकारी में उठाओंगा और उसके बाद ही उसको आगे भेजूँगा और यहाँ पर मैंने value दी हुई है दरपन यानि कि यह value user को वहाँ पर दिखाई देगी screen पर दिखाई देगी वैब पेज के अंदर तो जैसा कि आप यह देख सकते हैं मैंने इस प्रोग्राम के अंदर दो input लिये हुए है input type equal to text जिसका नाम दिया है मैंने first name और value दी है दरपन एक दूसरा text box मैंने लिया हुए है जिसका name मैंने दिया हुए last name value दी हुई है आनन तो इस snapshot के अंदर आप इसके बाद हम अगले control पर आते हैं जिसको हम कहते है password input control इसका बतलब है कि यह भी एक text field type का ही control है लेकिन इसका type थोड़ा सा अलग है पहले control के अंदर हम लोगों ने दिखा था text input control जिसमें type दिया था text यानि कि user जो भी type कर रहा है वो type करया हुए matter हम लोगों को सामने लेकिन जब हम password input control की बात करते हैं तो जो user type कर रहा है वो हमें दिखाई नहीं देता है आप लोगों ने एकसर देखा होगा login screen के अंदर जब हम login name अपना enter करते हैं तो वो हमें दिखाई देता है हमारा login name क्या है लेकिन जब हम password एंटर करते हैं तो password की जगे star लिखा हुआ जाता है ऐसा क्यों होता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम नहीं चाहते कि हमारा password को और देख सके तो इस तरह की sensitive information जब हम लोग enter करते हैं तो text input की जगे हम लोग password input को use करते हैं तो यहां पर हमें क्या करना होगा इस शितर के अंदर अगर आप देखेंगे तो मैंने यहां पर लिखा है input यानि कि मैं user से कुछ input लेना चाहता हूं किस type की information लेना चाहता हूं उस information का type है password उसके लिए name क्या होगा जिसकी मदद से मैं इस data को retrieve करोगा उसका नाम भी मैंने दिया हुआ है password तो यह output screen के अंदर आपको दिखाई देगा यहां पर दो fields मैंने लिए है user ID औ हुआ है वो है text और password के लिए जो लिया हुआ है वो है type password इसके बाद हम लोग आते हैं तीसरे input control पर जिसको हम कहते हैं multi-line text input control आपने कई बार देखा होगा कि कुछ controls ऐसे होते हैं जहां आप अपना email एंटर करते हैं यानि कि single line में आप अपना content लिख सकते हैं लेकिन अगर registration form में आपसे अपका address पूशा गया है residential address पूशा गया है तो residential address आप single line में कैसी लिखेंगे residential address लिखने के लिए आपको multiple line या कई line का support चाहिए तो कई line के support के लिए हम लोग input type change करते हैं और उसको हम कहते है multiple line text input control जिसको हम implement करते है text area tag की मदद से तो text area हम लोग implement करेंगे जब भी हमें text box के अंदर multiple line चाहिए जिसमें user अपना address या और कोई information provide कर सके text area को हम कहां लिखेंगे form tag के अंदर लिखेंगे और इसको कैसे लिखते है text area के अंदर हमें बताना होगा user को कि इसके अंदर कितनी rows है rows means number of lines तो इस चितर के अंदर अगर आप देखेंगे तो मैंने text area के अंदर 5 rows दी हुई है 5 rows का मतलब है कि user 5 line तक अंदर कर सकता है number of columns मैंने दिये हुए 50 यानि कि एक line में कितने character वो type कर सकता है 50 character type कर सकता है इसका नाम दिया हुआ है description यहां जो एक देखने वाली चीज है कि text area लिखने के बाद मैंने इस tag को close भी किया हुआ है आप सब को जानकारी होगी कि जब भ यहां को close किया हुआ है लेकिन जब हम लोग ने input type use किया था input type equal to password input type equal to text तो हमने वहाँ पे अलग से उसको close नहीं किया था close करने के लिए हमने last में एक slash लगा दिया था जिससे मान लिया जाता है कि एक tag हमारा close हो गया है इसके बाद हम अगले control पर आते हैं जिसको हम कहते है check box control check box control को हम कैसे समझ सकते हैं आप किसी site पर गए और site में आपसे आपके interest पूछे जाते हैं आपकी hobbies पूछी जाती हैं तो उसमें बहुत सारे option हमारे पास होते हैं traveling मेरी hobby है किताब पढ़ना मेरी hobby है movie देखना मेरी hobby है यानि एक से ज़्यादा जानकारी हम provide करना चाहते हैं तो जब भी हमें user को इस तरह की एक से ज़्यादा जानकारी देनी है तो हम form के अंदर check box control को implement करते हैं यहाँ पर इस चित्र के अंदर आप देखेंगे कि user के पास दो option है computer science and engineering और electronics and communication engineering और उसको अपनी choice mark करनी है और एक से ज़्यादा choice mark करनी है तो इसके लिए हम लोग use करेंगे check boxes check box को हम किस तरह से लिखते हैं check box को लिखने के लिए हमारे पास जो control होता है फिर से वही input है उसका type हम बदल देते हैं जिसको हम लिखते है check box check box का मतलब है कि यहाँ पर user check box की मदद से multiple options अपने दे सकता है हर control को हमें एक नाम देना होता है तो यहाँ हमने नाम दिया हुआ है और हर check box के लिए एक unique name आपको देना होगा तो यहाँ पर हमने नाम दिया हुआ है CSE और इसकी value दी हमने on या off यानि कि आप इसको बता सकते हैं कि by default यह check box हमारा tick रहेगा या untick रहेगा तो हमारे पास दो तरह की values होती है पहली होती है on दूसरी होती है off on का मतलब है कि जब भी user को दिखाई देगा तो वो tick दिखाई देगा अगर मैंने value off select कर रखा है तो उस case में user को unchecked दिखाई देगा तो यहाँ पर पहली line के अंदर हम लोगों ने लिखा है input type equal to check box name equal to cse value equal to on और उसके अंदर मुझे user को क्या choice देनी है तो choice मुझे देनी थी computer science and engineering तो computer science मैंने इसके बाद लिख दिया है और उसके बाद मुझे दूसरा option अपने user को देना है electronics and communication engineering का इससे ज्यादा choice अपनी दे सकेगा check box के माध्यम से इसके बाद हम लोग आते है radio button control पर radio button control की जवर्वत कहां पर है registration form में आपसे कई बार आपका gender पुछा जाता है आप male है या female है तो वहाँ पर आप donor choice एक साथ नहीं दे सकते हैं आपको या तो male पर टिक करना होगा या female पर टिक करना होगा तो जब हम user को restrict करना चाहते हैं कि वो multiple options में से सिर्फ एक ही choice दे पाए तो वहाँ पर हम लोग radio button control यूज करते हैं ध्यान देने वाली बात है कि check box और radio button के अंदर functionality का यहीं अंतर है check box के अंदर जो option हम user को देते हैं उन choice में से user एक से ज़्यादा choice select कर सकता है लेकिन जब हम radio button यूज करते हैं तो radio button के अंदर user उन सारे possible choice में से सिर्फ एक ही option को select कर सकता है यहाँ पर हम यह user को choice दे रहे हैं दो choice दे रहे हैं computer science and engineering और electronics and communication engineering options वहीं है जो हमने check box में दिये थे अंतर कहाँ पर है यहाँ पर user या तो computer science select कर सकता है या electronics and communication engineering चूज कर सकता है जबकि check box के अंदर वो दौनों को take कर सकता था लेकिन radio button के case में वो सिर्फ एक ही को select कर पाएगा इसको लिखने का तरीका क्या है आपको input control यूज करना है क्योंकि जब भी आप form के साथ कोई control यूज कर रहे है तो वो input के थो ही होगा type बदल जाएगा type हो जाएगा radio radio indicate करेगा कि हम लोग radio button control को use कर रहे है control को आपको नाम भी देना है तो नाम मैंने यहाँ पर दिया हुआ है cse और value दी हुई है on on और off आप दोनों मैंसे को भी value यूज कर सकते हैं और उसके बाद user को choice में क्या दिखाई देना चाहिए वो उसके बाद हमने लिखा computer science and engineering इसी तरह से हमने दूसरा radio button बनाया input type equal to radio, नाम दिया ece और उसकी value हमने assign की और user को choice देने के लिए हमने लिखा electronics and communication engineering जब एक source code execute होगा तो user को दोनों choice दिखाई देंगी लेकिन user सिर्फ एक ही choice को select कर पाएगा जैसे ही वो दूसरी choice को select करेगा पहली choice अपने आप हट जाएगी और दूसरा select हो जाएगा में से और check box के अंदर user multiple options select कर सकता है अगला control है select box control आप लोगों ने एकसर web pages के अंदर देखा होगा कि जब आप अपना address वहाँ पर डालते हैं तो address के नीचे एक field आती है city या state तो state आपको कभी भी type नहीं करना होता जिस राज में आप रह रहे हैं उसका नाव आपको type नहीं करना होता बलकि आपके पास एक list होती है उस list में सारे state के नाव होते हैं और आपको select करना होता है जब भी इस तरह की facility आपको provide करनी है जहां user को आप bound करते हैं कि वो एक selected list में से ही कोई choice दे तो हम लोग select box control को इस्तिमाल करते हैं select box control का इस्तिमाल आप कई जगे देख सकते हैं आप किसी course के लिए apply करते हैं उस course में अगर university के अंदर चार courses हैं तो आपको इन चार course में से ही कोई course select करना होगा तो उस case में वो लोग select box control का इस्तिमाल करेंगे अगर आप registration form भर रहे हैं तो country name में आपको select box control का इस्तिमाल करना होगा आपको state name select करना है तो आपको select box control का इस्तिमाल करना होगा अब select box control को हम लोग html में लिखते कैसे हैं उसको लिखने के लिए हम लोग tag यूज करते हैं select tag और select tag का closing tag भी आपको अलग से लगाना होगा इसको आपको नाम देना है तो इस चितर के अंदर अगर आप देखेंगे तो मैं यह आप user को दो choice दे रहा हूँ computer science engineering and electronics and communication engineering लेकिन वो एक select box control के माध्यम से user को दिखाई देंगी और user in दोनों मैंसे कोई एक choice को select करेगा तो इसके लिखने के लिए मैंने select control को नाम दिया drop down और उसके अंदर मैं क्योंकि दो options provide कर रहा हूँ तो मुझे एक और tag यूज करना पड़ेगा options तो tag का नाम हुआ option उसकी value हुई cse और उसके बाद मैंने लिखा selected selected का मतलब यह है कि जितनी भी choice में user को दूँगा उसमें एक choice कम से कम selected होनी चाहिए तो यह आपका पहली choice मैंने selected लिखा है इसका मतलब कि computer science and engineering select होके आएगा इसी तरह से मैंने user को दूसरा choice दिया दूसरा option दिया option value equal to ece यानि कि जब user इसको select करेगा तो उसकी value ece source code में जाएगी उसका जो मै select tag को इस्तिमाल कर रहे हैं तो select tag को हमें close भी करना होगा select tag के साथ हम option use करेंगे option में हम यह बताएंगे कि हमारे पास कौन कौन से options हैं और हमें यह भी बताना होगा कि कौन सा एक option by default selected आएगा इसके अलावा option tag को भी आपको अलग से close करना होगा कई बार select box control को हम लोग drop down control भी कहते हैं अगर आप इसको कहीं और देखेंगे तो कई बार आपको नाम मिलेगा drop down control तो drop down control और select box control दौनों की functionality एक ही है registration forms में आपसे आपका photograph upload करने के लिए मांगा जाता है कई बार जब आप किसी course के लिए online apply करते हैं तो आपकी marksheets की soft copy मांगी जाती है यानि की pdf या image file आपकी marksheet की आपको upload करनी होती है तो अगर आपको अपने registration form में इस तरह के upload की facility देनी है तो इस काम को हम लोग करते हैं file upload box की मदद से जैसा कि इस चितर में आप देख सकते हैं आपको या control दिखाई दे रहा है आप control के साथ लेखा हुआ है browse तो browse का मतलब है कि कौन सी file मुझे upload करनी है मान लिजे registration form में अगर मुझसे मेरा photograph मांगा गया है तो मुझे image file upload करनी है जो मेरा photograph होगा वो मेरे system में किसी folder के अंदर किसी directory के अंदर होगी file तो मुझे उसको browse करना है और उस folder से select करके web page को बताना है कि कौन सी file में upload करना चाहता हूँ तो ये तो आपको output में दिखाई देगा ये browse और जो input control आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है लेकिन इसको html में लिखने के लिए हम लोग use करेंगे input control उसका type बदल देंगे type होगा file उसको हमें एक नाम भी देना है तो न type हम लोग पहले देख चुके हैं, name हम लोग पहले देख चुके हैं लेकिन यहाँ पर एक नया attribute है accept, accept का मतलब है कि मैं अपने web page को बता रहा हूँ कि जब मैं file browse करूँगा तो किस type की file में upload करना चाहता हूँ, अगर मैं photograph upload करना चाहता हूँ तो jpg या png type के ही file को मैं upload करू तो यहाँ पर हमने लिखा हुआ है accept equal to image star, इसका मतलब image file को हम लोग upload करने जा रहे हैं इस browse button के माधियम से, इसके बाद हम लोग चलते हैं button control की तरफ, button control सबसे ज्यादा use होने वाला control है क्योंकि अगर आप registration form पूरा भर देंगे और आपके पास इसको submit करने के लिए कोई मा चीला, तो हर जगे आप देखेंगे कि registration form के बाद आपके पास नीचे एक button होता है जिसको हम click करते हैं और उस click करने के बाद ही आपका data server तक पहुंचता है या server से उठके आता है, उस control को हम कहते है button, तो button को इस्तमाल करने के लिए हमारे पास जो तरीका है, input tag हमें use करना है, उसका type हमें बदलना है, उसका type हो जाएगा submit, reset या button और इसके अलावा चौथा एक option हमारे पास होता है image, यानि कि चार type के button हम लोग HTML के अंदर इस्तिवाल कर सकते हैं, इन चारो type के buttons को हम एके करके देखते हैं, पहला type है submit button, submit button का मतलब है कि जब user अपने registration form में data enter करेगा, तो enter करने के बाद उसको submit button पर click नहीं करना है, आपने अकसर देखा होगा कि हम लोग अपना data enter करते हैं और feed करने के बाद हम enter button को press कर देते हैं, तो submit button का मतलब है कि जैसे ही enter button पर वो press होगा, वो data automatically server पर भेज देगा, submit button के माध्यम से हम ये बताएंगे कि data हमारा कहा जाना इसके बाद दूसरा type का जो button है, वो है reset button, reset button अकसर आपने registration forms में देखा होगा, submit के पास reset button हमारे पास एक होता है, उसका मतलब यह है कि जैसे ही reset button पर click करूँगा, जो भी जानकारी मैंने अपने web page में form में दी हुई है, वो सारी जानकारी clear हो जाएगी, हट जाएगी, तो अगर इस तरह का कोई बड़ा form हम use कर रहे हैं, जिसमें हम चाहते हैं कि user अपने जैनकारी को modify कर पाए या बदल पाए, तो आप हम reset का button देते हैं, तीसरा है, सिर्फ button, अब यहाँ पर थोड़ा सा confusion आता है कि जब हमारे पास button है और submit button है तो दौनों में अंतर क्या है, submit button के करना होता है, तभी हमारी functionality execute होती है, अकसर आपने देखा होगा कि registration forms के अंदर या screen के अंदर 3 से 4 button होते हैं, तो जब आपको multiple buttons देने हैं, तो multiple button के case में हम तीसरे type का button यूज करते हैं, यानि कि सिर्फ button type को use करते हैं, अगर आपके पास form में सिर्फ एक button आपको देना है, त अब हम लोग आते हैं, चौथे button की तरफ, चौथा button है image type का button, यानि कि कि किस image को हम लोग button की तरह इस्तिमाल करना चाहते हैं, तो वहाँ पर हमें जो attribute देने होगे, type हमारा हो जाएगा image, नाम हो जाएगा, यानि कि name हो हो जाएगा image button, और इसके साथ हमें यह भी बताना किस image को हम button की तरह इस्तिमाल कर रहे हैं, यह information हमें SRC के अंदर देनी होगी, तो जब हम button की बात करते हैं, तो चार type के button हमारे पास हैं, पहला हुआ submit button, दूसरा हुआ reset button, तीसरा हुआ सिर्फ button, जहां हमें multiple buttons की जरुवत है form के अंदर, तो वहाँ पर हम सिर्फ button को इस्तिम करेंगे, और चौथा हुआ image button, यानि कि जब किसी image को हम button की तरह इस्तिमाल करना चाहते हैं, तो हम लोग image button का इस्तिमाल करेंगे, इसके बाद हम लोग आते हैं hidden forms control की तरफ, यह वो controls होते हैं, जो user को दिखाई नहीं देते, लेकिन web page के अंदर यह होते हैं, और information इनके अं नहीं दिखाना चाहते हैं, वो भी हम web page पर रखना चाहते हैं, तो इस तरह की जानकारी को रखने के लिए हम लोग hidden forms का, hidden form controls का इस्तिमाल करते हैं, hidden forms control को लिखने के लिए हमारे पास type है hidden, यानि कि input control के साथ मुझे hidden type use करना है, उसका नाम देना है, और उसको एक value देनी है अब यह जो control है, यह user को दिखाई नहीं देगा, लेकिन web page पर होगा, और इसके साथ इसके अंदर जो value होगी, वो 10 होगी, अब इस screen के अंदर आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर मैंने 3 input controls यूज किये हैं, पहला type है hidden, जिसके अंदर मैंने value डाली है 10, यह user को नहीं रहा हूँ, और उसके अंदर मैंने value दी है, submit, जो user को दिखाई देगा, submit लिखा हुआ, और तीसरे type का, जो मैंने control यूज किया है, वो है reset, यानि कि एक reset button में इस्तमाल कर रहा हूँ, और उसके साथ मैंने value दी हुई है, reset, तो अगर आप इसका output देखेंगे, तो इस output में आ submit करेंगे, तो ये information हमारी hidden field से उठकर चली जाएगी, आज की शर्चा में हम लोगों ने देखा, कि हम लोग HTML form को क्यों इस्तमाल करते हैं, और किस तरह से इस्तमाल करते हैं, HTML form को इस्तमाल करने के लिए हमें एक form tag की जरूवत होती है, तभी हम अपने web page के अंदर किसी form को implement कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ form tag से हमारा काम नहीं चलेगा, तो उसके साथ हमें कुछ controls भी चाहिए, तो हम लोगों ने control देखे, text controls देखे, जिसमें हमारे पास type था input, text, password, इसके बाद हम लोगों ने कुछ buttons देखे, check boxes देखे, radio buttons देखे, select field देखे, और उसके साथ हमने देख text area कि तुरू हम किस तरह से multiple line का support provide करते हैं, अगले सतर में हम लोग बात करेंगे, cascade style sheet की, यानि CSS की, जिसमें हम लोग देखेंगे कि web page को CSS की मदश से हम लोग किस तरह से effective बनाते हैं, thank you.